नमस्कार मित्रों, श्री द्रोणाचार्य के YouTube channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है, अभिनंदन है। जैसा कि <clears throat> पीछे की कक्षाओं में हम चर्चा कर रहे थे संधि के ऊपर, ठीक है। बहुत से विद्यार्थियों ने जैसे कमेंट्स में बताया कि सर बहुत अच्छे से समझ में आ रही है, ठीक है। तो जैसे कि उसको और भी सरल तरीके से आपको बताने का पूरा प्रयास किया जाएगा। अब इसमें देखो दोस्तों क्या है, जब तक आप इस वीडियो को या फिर जैसे प्रकरण को लगातार नहीं देखोगे, पूरा नहीं देखोगे, तो फिर जैसे कि आपकी जो मेहनत है वो काम नहीं आएगी, ठीक है। तो आप जैसे कि शुरुआत से प्रत्येक बिंदु को लगातार देखते रहो, जितनी भी हमारी क्लासें आती हैं वो सारी। इसके अलावा जैसे कि कई विद्यार्थियों की कुछ समस्या हो जाती है, तो आप क्या करो, जैसे मान लो किसी प्रकार की कोई समस्या है या फिर जैसे कि कोई पर्सन है, तो आप कमेंट्स में हमें बता दो। जैसे ही अगला वीडियो बनेगा या उस विषय का जो बिंदु होगा उसमें आपको हल करवा देंगे, या फिर जैसे कि जो आपको बताया जा रहा है उससे संबंधित भी कोई प्रश्न है तो वो कमेंट्स में आप ज़रूर बताओ, क्योंकि जब तक आप बताओगे नहीं तब तक आपकी समस्या का हमें पता नहीं चलेगा। क्योंकि हम यहाँ पर किसी एक विद्यार्थी को लेकर वीडियो नहीं बना सकते हैं, हम क्या जैसे कि सभी को देखना पड़ता है, ठीक है। उसमें जैसे कि अच्छे विद्यार्थी भी होते हैं, थोड़े से विषय में कमज़ोर भी होते हैं, नए भी होते हैं, ठीक है। तो आपके जो भी सुझाव हैं वो आप ज़रूर बताएं कमेंट्स में। इससे पहले वाली कक्षा में जैसे sandhi ke bhed के बारे में चर्चा की थी, स्वर संधि हम पढ़ रहे थे। स्वर संधि में जैसे कि dirgh sandhi, गुण संधि और वृद्धि संधि आपकी हो चुकी थी, ठीक है। और आशा करता हूं कि बहुत अच्छे से समझ में भी आएगी। आज स्वर संधि का अगला जो भेद है यण स्वर संधि और अयादि स्वर संधि, ये दोनों संधियां आज की कक्षा में हम समझेंगे, ठीक है। क्या इसके नियम हैं, कैसे इसमें शब्द बनते हैं, किस प्रकार से शब्दों का संधि विच्छेद होता है, ठीक है। और जो परिवर्तन होता है वो एक वर्ण में होता है या फिर दोनों वर्णों में होता है, जो कुछ भी है वो आज आपको यहाँ पे इस कक्षा में बताया जाएगा, ठीक है। तो जैसे कि हम शुरुआत करते हैं आज के बिंदु पर। तो आज का जो बिंदु है आपका वो है यण स्वर संधि, यण स्वर संधि, ठीक है। मित्रों आपको मैंने बताया था कि संधि आपकी जैसे कि दो पदों में होगी, ठीक है। और वो दो पद हैं उसकी जैसे कि मुख्य जो बिंदु है वो पहले पद का अंतिम वर्ण होगा और दूसरा जो है वो होगा आपका आरंभिक वर्ण, आरंभिक वर्ण होगा, ठीक है। तो इसमें जैसे कि आपके पास इन दोनों में आपको संधि करनी है, ये मैंने आपको पहले की कक्षाओं में बता दिया था। अब यहाँ पे देखो जैसे कि यण स्वर संधि के नियम क्या है या फिर इसमें जैसे कि परिवर्तन क्या होता है।
देखो यहाँ पे आपका जो पहला पद होगा, पहले पद के अंतिम वर्ण के रूप में आपके पास आएगा ई या ई आएगा, ठीक है। और उसके बाद में इनसे भिन्न स्वर आ जाए, इनसे क्या आ जाए, भिन्न स्वर आ जाए, ठीक है। अब भिन्न स्वर से तात्पर्य है ई या ई का मेल ई या ई के साथ में नहीं होना चाहिए, ठीक है। ई या ई के बाद में इनसे भिन्न, इनसे अलग बाकी कोई दूसरा आ जाए स्वर, ठीक है, तो वहां पे आपकी जैसे कि यण स्वर संधि होगी। अब यहाँ पे देखो जो परिवर्तन होगा वो परिवर्तन क्या होगा, आपका ई या ई बदल जाएगा किसमें, य में बदल जाएगा। ई या की ई किसमें बदलेगा, य में बदल जाएगा। और ध्यान रखना दोस्तों, इसमें जैसे कि पीछे वाली जो संधि आपने पढ़ी, तीन संधियां, दीर्घ संधि, गुण संधि और वृद्धि संधि, ठीक है, उनमें जैसे कि दोनों वर्ण आपके किसी एक वर्ण में बदल रहे थे, लेकिन यहाँ पर दोस्तों देखो आपका केवल एक ही वर्ण बदलेगा। पहले पद का जो अंतिम वर्ण होगा, जो या ई या ई होगा, इन दोनों में से कोई एक होगा, वो बदलेगा, किसमें बदलेगा, य में बदलेगा, ठीक है। और इसके बाद में जो भिन्न स्वर है वो आपका यथावत रहेगा, यानी कि आपके सामने जो भी स्वर आए सामने उसकी मात्रा इसमें जोड़नी है आपको, ठीक है। और मात्रा जोड़ के इस य को पूरा करना है, पूर्ण बनाना है, ठीक है। तो पहली बात तो कौन सी हो गई, ई या ई का मेल आपका किसी भिन्न स्वर के साथ में होता है तो ई या ई य में बदल जाता है। इसके अलावा भिन्न स्वर आ जाए सामने, उसमें आपको कोई परिवर्तन नहीं करना है, वो यथावत रहेगा। दोनों की भूमिका है, पहला बदलेगा दूसरे की उसमें मात्रा जुड़ जाएगी, ठीक है। ये तो हो गई इस यण संधि के पहला बिंदु। दूसरे बिंदु की बात करें तो जैसे कि आपके पास ई या ई के स्थान पर क्या आ जाए, ओ या ओ आ जाए, और ठीक वैसे ही उसके सामने क्या हो, भिन्न स्वर हो, क्या हो, भिन्न स्वर हो। तो आपको जैसे कि उ या ओ को किसमें बदलना है, व में बदलना है, वही ये क्या रहेगा आपका, यथावत रहेगा, ठीक है। ओ या उ बदलेगा किसमें, व में। इसके बाद में ओ या उ नहीं होना चाहिए, इससे भिन्न कोई स्वर आ जाए तो आपका ओ या उ व में बदल जाएगा और भिन्न स्वर यथावत रहेगा, उसकी मात्रा आपको व में जोड़नी है। अब बात करते हैं यण स्वर संधि की तीसरे बिंदु की, ठीक है। यहाँ पे आपका जैसे कि आ जाए स्वर कौन सा, पहले पद के अंतिम वर्ण के रूप में री आ जाए और उसके बाद में आ जाए भिन्न स्वर, क्या आ जाए, भिन्न स्वर आ जाए, ठीक है। तो आपको जैसे कि री को बदलना है किसमें, र में बदलना है, और इसके अलावा जो भिन्न स्वर है वो आपका कैसा रहेगा, यथावत रहेगा मित्रों, ठीक है। तो ध्यान में बैठ गई ये बात, आपको केवल पहले वर्ण को बदलना है, दूसरे को नहीं बदलना है। दूसरे की मात्रा पहला जो वर्ण बदल रहा है जिस व्यंजन में उसमें जोड़नी है, ठीक है। जैसे मान लो कि यहाँ ई या ई भिन्न स्वर य में बदल दिया, उ या उ भिन्न स्वर उ को व में बदल दिया, री के बाद में भिन्न स्वर री को किस में बदल दिया, र में बदल दिया, ठीक है। इसको जैसे कि एक लाइन में लिख देते हैं थोड़ा सा, तो आपके समझने में थोड़ी आसानी भी रहेगी। देखो यहाँ पे जैसे कि ऊपर मैं एक लाइन में लिख देता हूं ई या फिर ई, लघु या दीर्घ कोई भी हो। उसके बाद में भिन्न स्वर आ जाए, कोई भी भिन्न स्वर आ जाए, ई या ई आपका बदलेगा किसमें, य में। यहां पे क्या करनी है, भिन्न स्वर की यहां पर मात्रा जोड़नी है आपको। क्या जोड़नी है दोस्तों, मात्रा, ठीक है। दूसरा बिंदु ओ या उ, क्या आ जाए, भिन्न स्वर आ जाए। ओ या उ किस में बदलेगा, व में बदलेगा। भिन्न स्वर की क्या होगी, मात्रा जुड़ जाएगी, ठीक है। तीसरा बिंदु री आ जाए, री के बाद में क्या हो, भिन्न स्वर हो, ठीक है। री को किस में बदलना है आपको, रे में बदलना है। और उसके बाद में जो भी भिन्न स्वर आए उसकी क्या जोड़नी है, मात्रा जोड़नी है। तो दोस्तों यहाँ पे देखो जैसे कि आपके पास तीन जो पहचानने के बिंदु हैं वो निकल के आए हैं कि आपकी जो पहचान होगी वो य, व और र से होगी, ठीक है। ई, य, उ, व और री, र, ये बदलेंगे आपकी। अब जैसे कि उदाहरणों के द्वारा इसको समझने का प्रयास करते हैं। देखो सबसे पहला उदाहरण देखते हैं, ई के उदाहरण सबसे पहले देखते हैं। यहाँ पे जैसे आपके पास आ गया प्रति, क्या आ गया, प्रति। प्रति के बाद में क्या आ गया, एक आ गया। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले तो वो दो वर्ण आपको बाहर निकालने हैं जिनमें क्या हो रही है, संधि हो रही है। तो यहाँ पे देखो जैसे कि इसमें कौन सा निकल के आएगा आपके सामने, इसमें आ रहा है आपके पास ई आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या आ रहा है, ए आ रहा है। तो यानी कि आपकी संधि यण स्वर संधि है, उसका पहला बिंदु कार्य कर रहा है ई का मेल, किसका मेल, ई का मेल किसके साथ हो रहा है, ए के साथ हो रहा है। अब यहाँ पे ध्यान दो दोस्तों, जैसे कि आपको ई को किस में बदलना है, ये में बदलना है। ई को किस में बदलना है, ये में बदलना है। और यहाँ पे इसमें कोई परिवर्तन आपको नहीं करना है, इसकी मात्रा ऐसे कैसे आपको ये में जोड़नी है। अब ऊपर देखो जैसे मान लो कि यहाँ से आपने ई को बाहर निकाला, ई की संधि हो गई, तो यहाँ पे शेष क्या बचा दोस्तों, यहाँ पे तय हलंत बच गया। क्या बच गया, तय हलंत बच गया। ई को बाहर निकाल दिया, यहाँ पे जैसे क है, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे कि आप क्या करोगे, ये ऐसे कैसे मैं लिख देता हूँ इसको, क्योंकि तय हलंत रह गया, ए की संधि हो चुकी है, और यहाँ पे आपका ए क, तो परिवर्तन हुआ वो किस में हुआ, ये में हुआ। किसका हुआ, ई का हुआ। अब इसको आपको जोड़ना है, मात्रा यह हलंत है, उसके बाद में ए आ रहा है तो ए की मात्रा जोड़ दो और ये ए बन जाएगा, ठीक है। नया जो शब्द बनेगा वो आपके पास क्या बनेगा, अब देखो तय हलंत, इसके बाद में व्यंजन आ रहा है, खड़ी पाई वाला है तय, तो खड़ी पाई हटा के लिख दो। उसके बाद में ये आगे स्वर कौन सा है, ए, तो ए की मात्रा लगा दो और आपके सामने जैसे कि इस प्रतिधन ए की जो संधि हुई उसके परिणाम स्वरूप जो नया शब्द बना है वो बना है क्या, प्रतीक। ऐसे दोस्तों जैसे कि दूसरा उदाहरण देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपके पास आ गया अति, क्या आ गया, अति। अति के बाद में क्या आ गया, आचार आ गया। अति के बाद में आ गया आचार, ठीक है। अब इसमें से स्वर कौन सा निकलेगा, ई निकलेगा। ई के बाद में क्या आ रहा है, आ रहा है। परिवर्तन किस में करना है आपको, ई में करना है, ठीक है। ई को किस में बदलना है, य में बदलना है। यहाँ पे देखो तय आपका हलंत रह जाएगा, आप इसको आधा लिख दो, खड़े पाए हटा के फिर लिख दो। इसके बाद में ई किस में बदलेगा, य में बदलेगा। यह हलंत रहेगा, सामने स्वर कौन सा रहा है, आ रहा है, तो यहाँ पे आ की मात्रा लगा दो और यहाँ पे फिर आपके सामने नया शब्द कौन सा तैयार हो गया, अत्याचार, ठीक है दोस्तों। ऐसे जैसे कि और उदाहरण देखते हैं। यहाँ पे आपके पास आ गया परी, परी के बाद में आ गया अटन, परी के बाद में क्या आ गया, अटन। तो यहाँ पे देखो वही आपका ई निकलेगा, ई के बाद में ए आ गया, ठीक है। ई बदल जाएगा किसमें, य में बदल जाएगा। ई किस में बदलेगा, य में बदल जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों जैसे कि रे क्या बचा आपका, हलंत बच गया। आगे वाले में परिवर्तन नहीं करना, उसको ऐसे कैसे रखना है, ये रख दिया अटक। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे मैंने आपको वर्ण विचार का जो बिंदु था उसमें आपको मैंने एक बताया था रे के विभिन्न प्रयोग या रे के विभिन्न रूप। अगर जैसे कि उस क्लास को आपने ध्यान से देखा होगा, ठीक है, तो आपके समझ में आ गया होगा कि अब इस रे को कहाँ जोड़ना है आपको। रे जब हलंत हो और उसके बाद में कोई व्यंजन आ जाए तो ये रे क्या करता है, उस आने वाले व्यंजन के ऊपर जुड़ जाता है। तो यहाँ पे देखो जैसे कि आपके पास क्या बनेगा, प। अब इस रे को कहाँ जोड़ना है, य के ऊपर जोड़ना है। आगे ए है, य का हलंत हट जाएगा और यहाँ पे जैसे कि आपका जो नया शब्द है वो बन जाएगा पर्यटक, ठीक है। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे जैसे कि अटन लिख दिया था, अटक कर लेते हैं इसको। अटन वाले का जैसे कि दूसरा देख लेते हैं। यहाँ पे परि धन अटन, ये बन जाएगा पर्यटन, ठीक है दोस्तों। ऐसे ही आप जैसे कि आपके पास शब्द आ जाए, जैसे मान लो कि पर्यावरण, क्या आ जाए, पर्यावरण आ जाए। अब इसको आपको क्या करना है, संधि विच्छेद करना है, ठीक है। तो अब संधि विच्छेद करते समय आपको जैसे कि ध्यान देना है, और वो ध्यान देने वाली बात कौन सी है कि आपका य, व और र से पहले उस शब्द में कोई हलंत व्यंजन होगा, यानी कि वो शब्द आधा होगा, अधूरा होगा बीच में से कहीं ना कहीं, ठीक है। और विशेष तौर से आपका य, व और र इससे पहले वाला हलंत होगा। तो यहाँ पे देखो जैसे मान लो कि आपका य से पहले र आ रहा है और वो र क्या है, हलंत है। तो इसमें से जैसे आप बाहर निकालोगे, रे को बाहर निकाल दिया। अब यह है, यह किससे बना है, इसे बना है, तो यहाँ पे आप ई की मात्रा लगा दो, तो ये आपका एक पद जो है वो बाहर निकल चुका है। अब इसमें क्या करो, इस य में स्वर कौन सा है, आ है, आ को पकड़ो और बाहर निकाल दो, और यहाँ पे फिर आपके पास संधि विच्छेद हो जाएगा परिधन आवरण पर्यावरण। ठीक है, ऐसे ही आपके पास जैसे मान लो कि आ जाए अधि, अधि के बाद में क्या आ जाए आदेश। ठीक है, अधिधन आदेश क्या बनेगा, ए, ध को आप आधा लिख दो, ई को य में बदल दो, आगे स्वर आ है, आ की मात्रा लगा दो, और यहाँ पे जैसे कि नया शब्द तैयार हो गया अध्यादेश। ठीक है मित्रों, तो समझ में आया होगा आपको जैसे ई के उदाहरण। अब थोड़ा सा जैसे ओ वाले उदाहरण देख लेते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद में री के उदाहरण देखेंगे। ठीक है, अगर जैसे मान लो कि आपको कुछ समझ में नहीं आया हो तो जैसे कमेंट्स में ज़रूर बताना, मैं आपको जैसे और उदाहरणों के द्वारा बता दूंगा। हमें बिल्कुल अच्छे से समझना है, यण स्वर संधि आपकी बहुत ही महत्वपूर्ण है, शब्द शुद्धि में भी इसमें कई प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। अब देखो जैसे कि बात करते हैं किसकी, उ वाले उदाहरणों की, कि उ का वह कब बनता है, कैसे बनता है। बहुत ही अच्छा उदाहरण है, कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है अधिकांशतः। यहाँ पे आ गया आपके पास सु, सु के बाद में क्या आ गया आगत। अब इसमें देखो जैसे कि स्वर कौन सा निकल के आएगा बाहर, ओ निकलेगा, ओ के बाद में क्या है, आ है, ओ के बाद में क्या है, आ है। अब ये उ बदलेगा, क्या बदलेगा, उ किस में बदलेगा, वह में बदलेगा। अब वह में बदलेगा तो इससे पहले वाला आपका क्या बच गया, आधा बच गया, हलंत बच गया, क्योंकि उ की संधि कर दी आपने और उ किस में बदल दिया, वह में बदल दिया। आगे वाले में कोई परिवर्तन नहीं करना है, आगे वाला ऐसे कैसे रखना है, आपको उस स्वर की मात्रा उस बनने वाले व्यंजन में जोड़नी है। अब यहाँ पे जो नया शब्द बनेगा आपके पास वो क्या बनेगा, स्वागत। सुधन आगत की संधि क्या हुई मित्रों, स्वागत। ठीक है, ऐसे ही और उदाहरण देखो, जैसे मान लो कि आपके पास आ गया अनु धन इच्छा, अनुधन इच्छा। ठीक है, अब आपको जैसे कि इतना लंबा चौड़ा नहीं करना है, आपको सीधा बनाना है। ठीक है, और सीधा आप कैसे बनाओगे, आप जैसे कि जैसे मैं कर रहा हूँ वैसा अपनी अभ्यास पुस्तिका में करने का प्रयास करना। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे ए लिखा मैंने ऐसे कैसे, न को मैंने आधा लिखा, खड़ी पाई वाला था खड़ी पाई हटा के लिख दिया, ऊ था ऊ को बदल दिया किसमें, व में बदल दिया। अब आगे ध्यान दो, सामने जो भी स्वर आ रहा है उसकी मात्रा जोड़नी है। यहाँ पे दीर्घ ई थी, मैंने दीर्घ ई की मात्रा जोड़ दी और यहाँ पे जैसे कि आपके पास नया शब्द बन के तैयार हो गया अन्वीक्षा। ठीक है, ऐसे ही आपके पास आ जाए अन्वय आ जाए, ठीक है, तो आप देखो वैसे पहले आपका हलंत है, न आधा है, इसका मतलब यण संधि है इसमें। अब आप क्या करोगे, इसे न को पूरा करोगे, वह किससे बनता है, उसे बनता है, तो यहाँ पे लिख दिया आपने क्या, अनु। दूसरा पद निकालने के लिए आप क्या करोगे, वह के अंदर स्वर कौन सा है, इसमें जैसे कि आपको कोई मात्रा दिखाई नहीं दे रही है, इसका मतलब इसमें ए है, ए को बाहर निकाला और बचा हुआ लिख दिया ये, और ये आपका नया शब्द क्या बन गया, अनुधन ए, ठीक है, और नई संधि हो जाएगी आपकी अन्वय। ऐसे आप बना सकते हो, वधूधन आगमन, वधूधन आगमन। अब देखो वह ध को आधा खड़ी पाई हटा के लिखो, उ को किस में बदलो, वह में बदलो, उसके बाद में <clears throat> सामने आ की मात्रा है, आ की मात्रा लगा दो, और यहाँ पे दोस्तों नया शब्द बनके तैयार हो जाएगा कौन सा, वधुआ गमन। ठीक है दोस्तों, और देखना चाहते हो उदाहरण नहीं समझ में आया, यहाँ पे देखो साधु, साधु के बाद में आ गया आचार, साधु के बाद में क्या आ गया, आचार। ठीक है, आपको क्या करना है, उ को वह में बदलना है, यहाँ पे जैसे कि क्या बन जाएगा, साधुआचार, साधुआचार। ठीक है, ऐसे आपके पास आ जाए गुरु धन आदेश, गुरु धन आदेश, उ है वह में बदलेगा, र आपका आधा बचेगा, उ वह में बदल जाएगा, तो र वह के ऊपर जुड़ेगा, सामने आ की मात्रा है, आ की मात्रा लगा दो, र को ऊपर जोड़ दो, और उसके बाद में नया शब्द क्या बन के तैयार हो गया मित्रों, गुरुआदेश। ठीक है, तो इस प्रकार से आप देख सकते हो आपके पास ई के उदाहरण हुए और उ के उदाहरण हुए। ई किस में बदलेगा, य में बदलेगा, उ किस में बदलेगा, व में बदलेगा। ठीक है, आप इसका उच्चारण करके भी याद रख सकते हो, ई य। देखो एक ही श्वास में आपका इसका सरलता से उच्चारण हो जाएगा, ओ व, ई य, उ व। अब उदाहरण देखते हैं किसके, री के। री के उदाहरण देखो, यहाँ पे जैसे कि पितृ धन आदेश, पितृधन आदेश। अब देखो इसमें से जैसे कि आपका स्वर कौन सा निकलेगा, री बाहर निकलेगा, सामने क्या आ रहा है, आ रहा है। परिवर्तन किस में करना है, री में करना है। ठीक है, री को किस में बदलना है आपको, र में बदलना है। किस में बदलना है, र में बदलना है। ठीक है, अब इससे पीछे वाला देखो, पी री स्वर की संधि हो गई, तय क्या बचा आपका, हलंत बचा। ठीक है, उसके बाद में आदेश, आ में कोई परिवर्तन नहीं करना, आ की मात्रा तो र में जोड़नी है। अब जैसे कि मैंने आपको वर्ण विचार में पढ़ाया था संयुक्ताक्षर, ठीक है, आपके तय और र, तय हलंत और उसके बाद में र आ जाता है, ठीक है, तो दोनों मिलकर संयुक्त अक्षर बन जाते हैं, संयुक्त अक्षर बन जाते हैं, ठीक है, और जिसे क्या कहा जाता है, त्रय कहा जाता है। तो यहाँ पे आप क्या करो, जैसे कि इन दोनों को तय और र को मिलाकर क्या बना दो, त्रय बना दो, ठीक है। अब त्रय क्या आपका ये जैसे कि र हलंत है तो ये त्रय भी हलंत रहेगा। अब इसके सामने आ है तो आप क्या करो, इसका हलंत हटा दो और आ की मात्रा लगा दो, और यहाँ पे जैसे कि नया शब्द क्या बन जाएगा, पित्रादेश, पितृधन आदेश, री जो स्वर है बाहर निकला, री को बदला किसमें, र में, तय हलंत रह गया, तय और र मिलके त्रय बन गया, सामने आ था, आ की मात्रा जुड़ गई और नया शब्द क्या बन गया, पित्रादेश, ठीक है दोस्तों। अब जैसे कि मैं आपको 4 या 5 उदाहरण ऐसे बताने जा रहा हूं जो आपकी परीक्षाओं में लगभग लगभग 100% पूछे जाते हैं, या फिर मैं ऐसे कहूं कि री के उदाहरणों में से अगर कोई प्रश्न आता है तो उन 4-5 शब्दों में से ही आता है, उससे बाहर नहीं जाता है। तो उनको आपको ध्यान से पढ़ना है, ध्यान से देखना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मैं बनाता हूँ शब्द, यहाँ पे हो गया आपका पितृ, पितृ के बाद में आ गया अनुमति, पितृ के बाद में क्या हो गया, अनुमति। अब इसमें से री को बाहर निकालोगे आप और री को किस में बदलोगे, र में बदलोगे। यहाँ पे तय और र मिलके क्या बन जाएगा, त्रय बन जाएगा। सामने लिख देता हूँ पित्र। अब ध्यान दो दोस्तों, सामने क्या आ रहा है, ए आ रहा है, तो इस तरह का हलंत हट जाएगा, ये त्रय पूर्ण बन जाएगा और यहाँ पे जैसे कि नया शब्द बन जाएगा आपके पास क्या, पितृनुमति, ठीक है दोस्तों। अब ध्यान दो इसमें जैसे कि गड़बड़ क्या होती है, ये वाला जो उदाहरण है पितृनुमति वाला, ठीक है, ये आपके जैसे शब्द शुद्धि में पूछते हैं। किसमें पूछते हैं, शब्द शुद्धि में पूछते हैं। और वो जो अशुद्ध होता है वो कैसे आता है, यहाँ पे जैसे कि वो आपके पास ऑप्शन में डाल देता है पित्रानुमति, पित्रानुमति, और आपसे पूछता है कि बताओ ये शब्द शुद्ध है या अशुद्ध है। अब यदि जैसे आपने यण संधि को ध्यान से पढ़ा है, अच्छे से समझा है, तो आप इस शब्द को कभी भी जैसे कि सही नहीं बताओगे, ये आपका गलत शब्द है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे देखो अनुमति नहीं होता है, अनुमति होता है, ए है तो यहाँ पे आ की मात्रा तो आ ही नहीं सकती है, तो शुद्ध शब्द क्या होगा आपका, पितृनुमति, ठीक है। तो ये आपकी जैसे शब्द शुद्धि का प्रश्न पूछा जाता है, जिसमें आपसे दो प्रश्न पूछ लेता जाता है। एक तो जैसे संधि आपसे पूछ ली कि आपको संधि का पता है कि नहीं है, अगर संधि का पता है तो आप शुद्ध शब्द बता पाओगे। अब यहाँ पे देखो जैसे दूसरा उदाहरण, पितृ धन उपकार, पितृधन उपकार। अब वही आपका त्रय बन जाएगा, तय और री, री रे में बदल गया और ये दोनों हो गया त्रय। उसके बाद में देखो सामने ऊ है, ऊ की मात्रा लगा दो और यहाँ पे जैसे कि नया शब्द क्या बनेगा आपका, पितृपकार। ठीक है, <clears throat> ऐसे आपके पास हो जाएगा मातृ धन आनंद, मातृधन आनंद। अब ध्यान दो दोस्तों, यहाँ पे जैसे कि माँ रे बाहर निकलेगा, रे में बदलेगा, तय और रे मिलके त्रय बन जाएगा। सामने स्वर कौन सा है, आ रहा है, यहाँ पे आ की मात्रा लगा दो और उसके बाद वो बचा हुआ अंश लिख दो। यहाँ पे जैसे कि आपके पास शब्द क्या बन गया, मात्रानंद। ठीक है, ऐसे आपके पास हो गया पितृ धन उपदेश, पितृधन उपदेश। ठीक है, इसका क्या बनेगा, पितृपदेश, पितृपदेश। ठीक है, तो जैसे कि री बदल गया आपका रे में, तो यहाँ पे देखो जैसे कि ये उदाहरण मैंने आपको बताए, पितृधन अनुमति, पितृअनुमति, पितृधन उपकार, पितृपकार, मातृधन आनंद, मात्रानंद। ऐसे ही आपका हो गया पितृधन उपदेश, पितृपदेश। ठीक है, ऐसे आप बनाना चाहते हो तो और शब्द बना सकते हो, मातृधन इच्छा, क्या बनेगा दोस्तों इसका, मातृच्छा, मातृच्छा। अब इसमें देखो जैसे कि मैं आपको एक शब्द बताता हूँ जो आपकी कई बार गड़बड़ कर देता है, वो कौन सा, मात्रानंद वाला। ठीक है, इसमें क्या होता है जैसे कि आपके संधि, दीर्घ संधि भी आपको दिखाई दे जाती है कि हो सकता है कि इसमें दीर्घ संधि हो। अभी हल करके देखते हैं इसमें जैसे कि दीर्घ संधि निकलती है या फिर नहीं निकलती है। अब देखो प्रश्न आपके पास क्या क्या होता है, मात्रानंद शब्द का सही संधि विच्छेद होगा, मात्रानंद शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। ठीक है, तो जैसे कि आपके पास ऑप्शन में वो डाल देगा एक नंबर पे मातृ धन आनंद, एक नंबर का ऑप्शन आपके पास तैयार हो गया। दूसरे नंबर का ऑप्शन हो गया आपके पास मातृ धन आनंद, मातृधन आनंद। अब जैसे कि ये आपके पास पहले नंबर के ऑप्शन पे डाल दिया आपको क्या, मातृधन आनंद। अब क्या करते हो आप, जैसे कि जो गड़बड़ होती है वो गड़बड़ कैसे करते हो, आपका ध्यान जो होता है, मैंने आपको छोटी छोटी बातें बताई थी संधि के बारे में, जो सामान्य परिचय वाली अपनी कक्षा थी उसमें मैंने आपको बताया था। जो नए विद्यार्थी हैं जो इसी वीडियो के माध्यम से हमसे जुड़ रहे हैं, ठीक है, हो सकता है जैसे कि उनको नहीं पता हो, तो आप क्या करो उसके लिए जैसे कि जो संधि का प्रारंभिक वाला वीडियो था, संधि का सामान्य जो परिचय था, छोटी छोटी बातें थी उसमें, वो वाला वीडियो आप ज़रूर देखें, ठीक है, क्योंकि वो देखोगे तो उसमें वो सब बातें आपको क्लियर हो जाएंगी। अब इसमें देखो जैसे कि आप गड़बड़ क्या करते हो, यहाँ से क्या निकालते हो, ए को निकालते हो, और यहाँ से किसको निकालते हो, आ को निकालते हो, और दोनों में कौन सी संधि कर देते हो, dirgh sandhi कर देते हो। यहाँ पे ए और आ मिलके आपका क्या बन जाएगा, आ बन जाएगा। बना के देखते हैं, जैसे कि माँ त्रय आपका हलंत बच गया क्योंकि ए बाहर निकल गया, यहाँ बीच में क्या बन गया, दोनों मिलकर आ के रूप में बन गए, आखिरी में बच गया नंद, ठीक है, इसको जोड़ दो, त्रय हलंत आ की आ की मात्रा, तो यहाँ पे जैसे कि नया शब्द क्या बन गया आपके पास, मात्रानंद बन गया, ठीक है। ऐसे ही आपका जैसे कि मातृधन आनंद वाला था, इसमें माँ तय को आधा लिखो, री बाहर निकलेगा, ठीक है, और री किस में बदलेगा, र में बदल जाएगा। आगे आपका जैसे कि आनंद रहेगा, तय और र मिलके संयुक्ताक्षर हो जाएंगे, ठीक है। आगे आपका आनंद, और यहाँ पे जैसे कि आपके पास क्या हो गया, ये नया शब्द बन के तैयार हो गया मात्रानंद। अब इसमें देखो जैसे कि जो आपने गड़बड़ की है या परीक्षाओं में जो गड़बड़ हो जाती है सामान्य रूप से, वो कौन सी हो जाती है कि नियम लगा देते हो। आप क्या करते हो, केवल नियम लगा देते हो, आप ये नहीं देखते जैसे कि जो संधि कर रहे हैं वो शब्दों का अर्थ भी मेल हो रहा है कि नहीं, उनमें अर्थ की साम्यता है कि नहीं, अर्थ समान है कि नहीं, क्योंकि ध्यान देना अर्थ की समानता बहुत ही जरूरी है। कई बार क्या होता है जैसे विच्छेदित पद आपके मूल शब्द हो सकते हैं या फिर व्याकरण के अंग हो गए और नियम लग गया, दोनों बातें आपने कर ली, लेकिन अर्थ की साम्यता को आधार नहीं बनाया तो आपका गलत हो जाएगा। यहाँ पे देखो जैसे मात्रानंद शब्द जो है उसका अर्थ होता है माता से प्राप्त होने वाला आनंद। अब देखते हैं दोनों में से कौन सा निकलता है। यहाँ पे जैसे कि आया है मातृ और यहाँ पे आया है मातृ, दूसरा जो पद है वो तो दोनों में समान है, ठीक है, नियम दोनों में लागू हो रहे हैं। यहाँ पे दीर्घ का नियम लागू हो रहा है और यहाँ पे यण का नियम लागू हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मात्र आपका अव्यय है जिसका अर्थ होता है केवल, जिसका अर्थ क्या होता है केवल, यानी कि केवल आनंद, जबकि मात्रानंद शब्द का अर्थ होता है माता से प्राप्त होने वाला आनंद। तो इस आधार पर आपका आपने जो संधि विच्छेद ये पहले वाला किया है ये आपका गलत हो जाएगा और ये आपका सही रहेगा। अक्सर ये प्रश्न परीक्षाओं में कई बार पूछा जाता है। आशा करता हूँ जैसे मान लो कि ये बताने के बाद में आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे और जैसे कोई गड़बड़ नहीं करोगे आप लोग, ठीक है। अब इसके बाद में जैसे कि यण स्वर संधि दोबारा से एक बार मैं बता रहा हूँ, ई या ई का मेल किसी भिन्न स्वर के साथ में होता है, ई या ई य में बदल जाएगा, भिन्न स्वर की मात्रा य में जोड़नी है। ओ या उ का मेल भिन्न स्वर के साथ में हो, ओ या उ को व में बदलना है, भिन्न स्वर की मात्रा जोड़नी है। री के बाद में भिन्न स्वर आए, री को र में बदलना है और भिन्न स्वर की मात्रा जोड़नी है। इसके अलावा दूसरी बात, आपके संधि युक्त जो पद होगा उसमें य, व और र, य, व और र, इनसे पहले कोई ना कोई अधूरा व्यंजन होगा, यानी कि हलंत वर्ण होगा। ठीक है, तो ऐसे देखकर आप इसकी पहचान कर सकते हैं। अब जैसे कि मैं आपके लिए एक प्रश्न दे रहा हूँ और वो प्रश्न जो है उसमें जैसे कि संधि विच्छेद करना है आपको, और उसका जो सही उत्तर क्या होगा वो कमेंट्स के माध्यम से आपको बताना होगा, क्योंकि यदि आपने सही जवाब दिया तो इसका मतलब हम समझेंगे कि जो भी हम प्रयास कर रहे हैं, जितनी मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए, उसमें कुछ ना कुछ सार्थकता है। ठीक है, तो आप जैसे कि उसका उत्तर देने का प्रयास करना। यहाँ पे मैं शब्द लिख रहा हूँ रावणार्य नुज, रावणार्य नुज। ठीक है, इस शब्द को आप अपने नोटबुक में नोट कर लें, इसको देख लें, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लें और उसके बाद में इसका जो सही उत्तर होगा कि इसका सही संधि विच्छेद क्या होगा। मित्रों यहाँ पे मैं आपको ऑप्शन नहीं दूंगा, क्योंकि ऑप्शन देने से क्या होता है, जैसे कि आप क्या करोगे, तुरंत कोई ना कोई तुक्का लगा दोगे या फिर जैसे कि थोड़ी सी सरलता हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा दिमाग में जोर डालना है कि इसका सही संधि विच्छेद क्या हो सकता है। ठीक है, तो एक बार देख लो इसको, नया शब्द है रावणार्यनुज। अगली कक्षाओं में जैसे कि मैं इसका सही उत्तर भी बताऊंगा और इस शब्द का अर्थ भी बताऊंगा, क्योंकि ये शब्द बहुत महत्वपूर्ण है और ये आपके जैसे कि समास में भी काम आता है। इसमें समास है, ठीक है, अब वो कौन सा समास है उसका जैसे सामान्य कोई अर्थ निकलता है या कोई अलग ही अर्थ निकलता है, वो सब बातें जैसे कि आगे वाली कक्षाओं में मैं आपको बताऊंगा। आपको क्या करना है, इस शब्द का संधि विच्छेद करके कमेंट्स में बताना है। ठीक है, अब देखो जैसे कि अगली जो संधि है वो पढ़ते हैं हम, कौन सी, अयादि। स्वर संधि का पांचवा भेद आपका अयादि स्वर संधि। ठीक है, इस शब्द को जैसे कि आपने नोट कर लिया हो तो मैं मिटा देता हूं, उत्तर आपको जरूर बताना है। अब देखो जैसे कि अगली स्वर संधि आपकी कौन सी, अयादि स्वर संधि, स्वर संधि का आखिरी भेद। अब जैसे मान लो कि यहाँ पे आपका जो पहला पद है उसके अंतिम वर्ण के रूप में क्या आ जाए, ए आ जाए, और ए के बाद में क्या आ जाए, असमान स्वर आ जाए। ठीक है, आपको क्या करना है, ए को बदलना है किसमें, ऐ में बदलना है, यह हलंत रहेगा, ध्यान रखना। उसके बाद में जो असमान स्वर आ रहा है उसकी यहाँ पे क्या जोड़नी है, मात्रा जोड़नी है। आपको केवल एक ही वर्ण में परिवर्तन करना है, केवल एक को बदलना है। सामने जो भी असमान स्वर आ रहा है उसमें कोई परिवर्तन नहीं करना है, ठीक है। एक किसमें बदलेगा, ए में बदलेगा। सामने जो भी स्वर होगा उसकी मात्रा जुड़ जाएगी किसमें, ये में। ये तो हो गई इसकी पहली बात। दूसरी देखो, यदि ए के स्थान पे आ जाए आई और आई के बाद में क्या हो, असमान स्वर हो, ठीक है, तो ए को बदलना, आई को बदलना है आपका आई में। किसमें बदलना है, आई में बदलना है। और असमान स्वर की क्या जोड़नी है, यहाँ पे मात्रा जोड़नी है, ठीक है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं करना आपको। उसके बाद में देखो तीसरी बात, यहाँ पे जैसे कि आपके पास क्या आ गया, ओ आ गया। ओ के बाद में क्या आ गया, असमान स्वर आ गया, ठीक है। ओ को किस में बदलना है, औ में बदलना है। असमान स्वर की क्या करनी है, मात्रा जोड़नी है, ठीक है। आखिरी बिंदु अयादि का, यहाँ पे जैसे कि आपके पास क्या आ गया, औ आ गया। औ के बाद में क्या आ गया, असमान स्वर आ गया, ठीक है। औ को किस में बदलना है, आओ में। किस में बदलना है, आओ में, ठीक है। असमान स्वर की क्या करनी है, मात्रा जोड़नी है। यानी कि ध्यान दो इसमें जैसे कि आपके पास चार, पहला जो शब्द होगा, पहला जो पद होगा उसके अंतिम वर्ण के रूप में आपके पास या तो क्या होगा, ए होगा, या क्या होगा, आई होगा, या फिर ओ होगा, या फिर औ होगा। और इन चारों वर्णों के बाद में ही इनसे असमान स्वर आएगा। अब आपको क्या करना है, क्रम से ए को ऐ, आई का आई, ओ का औ, औ का आव। अब जैसे कि उदाहरण के द्वारा देखते हैं कि इसमें परिवर्तन कैसे होता है। यहाँ पे जैसे आपके पास आ गया चे, चे के बाद में क्या आ गया, अन आ गया। अब ध्यान दो इसमें जैसे कि आपका जैसे कि स्वर कौन सा निकल रहा है बाहर, ए निकल रहा है, ठीक है। चाहे हलंत रह गया, ए को बाहर निकाला, आगे वाले स्वर में आपको कोई परिवर्तन नहीं करना है, वो ऐसे कैसे रखना है आपको, ए को ऐसे कैसे रखना है। अब बदलेगा क्या आपका, ए बदलेगा, किसमें बदलेगा, आई में बदलेगा। चाहे हलंत है, ए के स्थान पे आपने क्या किया, ए किया, आगे वाले में कोई परिवर्तन नहीं करना, वो ऐसे कैसे रखना है, उसकी केवल मात्रा जोड़नी है। अब ध्यान दो दोस्तों, जैसे कि ए की कोई मात्रा नहीं होती है, ठीक है। ए का योग करते समय जैसे कि इसका हलंत हट जाएगा। अब नया शब्द बनाओ, च, च हलंत है, उसके बाद में ए आ गया, च पूर्ण बन जाएगा। य के बाद में ए आ गया, ये पूर्ण बन जाएगा। आखिरी में क्या बचा, न। तो इस प्रकार से आपने देखा जैसे कि चे धन अन अयादि संधि के नियम से आपका जो नया शब्द है वो क्या बना, चयन, ठीक है। ऐसे ही दूसरा उदाहरण देखो, यहाँ पे आपके पास आ गया से, से के बाद में आ गया क्या, अन। आपको क्या करना है, से, ए है, ए के स्थान पे ए, आखिरी में क्या है? अन। इस प्रकार से आपका नया शब्द क्या बनेगा? शयन। ठीक है, ऐसे आप बना सकते हो। ने धन अन, और नया क्या बनेगा आपका? नयन। तो आपने देखा दोस्तों जैसे कि ए में किस प्रकार से परिवर्तन हुआ, ए को आपको किस में बदलना है? आई में बदलना है। अब देखो जैसे कि आई के उदाहरण मिटा देता हूं मैं इसे। गई धन अक, यहां पे स्वर कौन सा है? आई है। अब ध्यान दो, आई आ गया तो किस में बदलेगा? आई में बदलेगा। ग हलंत, आई के स्थान पे आई, आगे क्या है? अक। ठीक है, इसको जोड़ोगे तो आपका नया शब्द क्या बनेगा? गायक। ठीक है, ऐसे ही दूसरा उदाहरण देखो, यहां पे आया नई, नई के बाद में अक। ठीक है, आई है, आई के बाद में असमान स्वर आ रहा है, आई किस में बदलेगा? आई में बदलेगा। और यहाँ पे जैसे कि नया शब्द क्या बनेगा आपका? नायक बना दोस्तों। ठीक है, अब देखो जैसे मान लो कि <clears throat> और उदाहरण देखो, यहाँ पे आ गया विनय, विनय के बाद में क्या आ गया? अक आ गया। विनय के बाद में क्या आ गया? अक आ गया। और यहाँ पे जैसे कि नया शब्द क्या बनेगा? विनायक। ठीक है, आई था, आई बदल गया आय में। विधेय धन अक। ठीक है, नया क्या बनेगा? विधायक। सही धन अक, यहां पे बनेगा सहायक। आई को बदला आपने किसमें? आय में। और देखो यहां पे आ गया जैसे गई, गई के बाद में आ गया इका, गई के बाद में क्या आ गया? इका। आई आ रहा है, आई के बाद में असमान आ रहा है, गा ये, अब सामने ई है, ए की मात्रा लगा दो, और यहाँ पे जैसे कि आपके पास नया शब्द क्या बन गया? गायिका। ठीक है दोस्तों, तो आई के उदाहरण भी आपके समझ में आए होंगे। अब देखो ओ के उदाहरण, यहाँ पे आ गया हो, हो के बाद में क्या आ गया? अन आ गया। स्वर कौन सा है इसमें? ओ। ऐसा मान कौन सा आ रहा है? ए आ रहा है। परिवर्तन किस में करना है? ओ में करना है। ओ किस में बदलेगा? औ में बदलेगा। तो यहाँ पे जैसे है हलंत है हुए आपका, ओ बदल गया औ में। आगे वाले में आपको कोई परिवर्तन नहीं करना है, उसकी मात्रा जोड़नी है वह में। और यहाँ पे जैसे कि आपका नया शब्द क्या बनेगा? हवन। हो धन अन, और ए की भी संधि हुई, ओ बदल गया औ में, ए आपका यथावत रहेगा, उसकी केवल मात्रा जुड़ेगी और नया शब्द क्या बनेगा? हवन। ऐसे ही दूसरा उदाहरण देखो, भो धन अन, ठीक है मित्रों, इसका क्या बनेगा? भवन। क्या बनेगा? भवन, ठीक है। ऐसे आपके पास हो गया पो धन अन और इसका क्या बनेगा? पवन, ठीक है। ऐसे आपका स्रो धन अन, यहाँ पे बनेगा श्रवण। अब मित्रों इसमें देखो जैसे कि आपके दो चीज़ें हुई हैं यहाँ पे, तो जैसे आपकी अयादि संधि हो गई, ए के ओ के बाद में आपका ए आ गया, तो यहाँ पे तो आपने बदल दिया किसको? औ में बदल दिया। लेकिन जैसे कि कई विद्यार्थियों की थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी कि सर यहाँ पे न था, यहाँ पे न का आपने क्या कर दिया? अणय कर दिया, बाकी और में मैंने नहीं किया है। यहाँ पे देखो न का न है, न का न है, यहाँ भी देखो न का न है, लेकिन यहाँ पे मैंने न को किस में बदल दिया है? अणय में बदल दिया है। तो मित्रों यहाँ पे आपकी गौण संधि कार्य कर रही है, यानी कि ये जो शब्द है इसमें दो संधियां हैं। इसमें तो जैसे कि मुख्य संधि तो आपकी अयादि है जो आपको परीक्षाओं में पता नहीं है, लेकिन यहाँ पे अप्रत्यक्ष रूप से आपका जैसे कि व्यंजन संधि का एक नियम कार्य कर रहा है। तो जब आपको व्यंजन संधि पढ़ाएंगे तो उस समय जैसे कि इसको विस्तार से बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दो, जैसे न का अणय हुआ है, ये हुआ है आपका कौन सी संधि से? गौण संधि से, ठीक है। और गौण संधि के रूप में यहाँ पर कौन सी संधि कार्य कर रही है? व्यंजन संधि कार्य कर रही है, ठीक है। नियम आपको जैसे व्यंजन संधि पढ़ाएंगे तो उस समय बताएंगे, ठीक है। यहाँ पे जैसे न का अण हो गया, गौण संधि के तहत हो रहा है, गौण संधि के रूप में यहाँ पे कौन सी संधि हो रही है? व्यंजन संधि हो रही है, ठीक है मित्रों। तो यहाँ पे जैसे कि आपके ओ के उदाहरण भी समझ में आए होंगे। अब देखते हैं उदाहरण किसके, औ के। यहाँ पे जैसे मान लो कि आपके पास आ गया भव धन अना, भव धन अना। यहाँ पे स्वर कौन सा निकल के रहा है, औ निकल रहा है। उसके बाद में ए आ रहा है, क्या आ रहा है, ए आ रहा है। परिवर्तन किस में होगा, पहले वाले में होगा। किस में बदलेगा, औ के स्थान पे क्या करना आपको, आव करना है। तो यहाँ पे भय हलंत बच गया, औ किस में बदल जाएगा, आव में बदल जाएगा। आगे वाले में कोई परिवर्तन नहीं करना आपको, है ना। ऐसे कैसे मैंने लिख दिया, ठीक है। अब इसको जोड़ना है, भय हलंत है, उसके बाद में आ आ गया तो हलंत हटेगा, यहाँ पे आ की मात्रा का योग हो जाएगा। वह हलंत है, आगे ए है, हलंत हटके ये वह पूर्ण बन जाएगा। और आखिरी में जैसे कि आपका नया शब्द क्या बन के तैयार हो गया, भावना, ठीक है। दूसरा उदाहरण देखो, यहाँ पे आ गया भव धन उक, भव धन उक, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि यही आपका भय हलंत, औ के स्थान पे आपने क्या किया, आव, आगे में कोई परिवर्तन उक, और यहाँ पे जैसे कि आपका नया शब्द क्या बनेगा, भावुक, ठीक है। ऐसे ही और उदाहरण देखो, यहाँ पे आ गए जैसे कि आपके पास प्रस्ताव धन ए, ठीक है। यहाँ से वही औ निकलेगा बाहर, और औ के स्थान पे आपको क्या करना है, आव करना है, ठीक है। यहाँ पे जैसे प्र स त आपका आधा बच जाएगा, क्या बच जाएगा, आधा बच जाएगा। आगे सामने वाला ए है, अब इसको जोड़ना है आपको, प्र स त, त के बाद में आ है, आ की मात्रा लगा दो और नया शब्द क्या बन जाएगा, प्रस्ताव, प्रस्तोधन ए प्रस्ताव, ठीक है मित्रों। तो इस प्रकार से जैसे कि आज की कक्षाओं में हमने सीखा यण संधि के नियम, किस प्रकार से उसमें शब्द बनते हैं, अयादि संधि, अयादि संधि में क्या परिवर्तन होता है, कैसे शब्द बनते हैं। आशा करता हूँ बहुत अच्छे से आपके समझ में आया होगा। अब इसके बाद में जैसे कि आपकी जो <clears throat> अगली कक्षा होगी, अगली कक्षाओं में जैसे कि मैं आपको एक विशेष बिंदु और बताऊंगा व्यंजन संधि पढ़ाने से पहले, ठीक है। जैसे कि व्यंजन संधि स्वर संधि आपकी पूर्ण हो गई यहाँ पे, और जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो है आपका कौन सा, अपवाद। अपवाद किसके, स्वर संधि के, ठीक है। अब देखो जैसे कि ये अपवाद क्या होते हैं, ठीक है। अपवाद का मतलब होता है जहां पर नियम तो कार्य कर रहा हो लेकिन नियमानुसार शब्द की रचना नहीं होती है, ठीक है। तो ऐसे शब्दों को जैसे कि क्या कहते हैं, अपवाद कहते हैं। अपवाद की श्रेणी वाले जो प्रश्न होते हैं उनमें जैसे कि आपकी परीक्षाओं में पूछा जाता है, तो उस समय जैसे कि वो तो या तो आपके पास शब्द देगा और शब्द देने के बाद में क्या करेगा, उसका संधि पूछेगा कि इस शब्द सही शब्द क्या बनेगा, या फिर शब्द देकर उसका संधि विच्छेद करेगा, ठीक है। एक जैसे एक शब्द मैं आपको बताऊं, यहाँ पे जैसे उसने दे दिया सार, सार के बाद में क्या दे दिया, अंग, ठीक है, अब देखो दीर्घ स्वर संधि का नियम लागू हो रहा है, ए और ए दोनों मिलके क्या होना चाहिए, आ होना चाहिए। ठीक है, ये तो बात किसकी हो रही है, नियम की। नियम तो लागू हो रहा है, लेकिन यहाँ पर ये वाला जो शब्द है ये नियमानुसार नहीं बनेगा। नियम लागू होते हुए भी नियम के विपरीत शब्द की रचना होती है, अर्थात यहाँ पे दीर्घ रूप न बनके ह्रस्व रह जाता है, अर्थात ए और ए के योग से केवल ए ही बनता है और नया जो शब्द बनेगा वो बनेगा आपके पास क्या, सारंग। ठीक है, तो सारंग को आप कह सकते हो दीर्घ स्वर संधि का अपवाद। और ऐसे ही और खूब सारे जैसे कि बेहतरीन उदाहरणों के द्वारा, जैसे कि अगली कक्षा में व्यंजन संधि की शुरुआत करने से पहले आपको खूब सारे उदाहरण बताऊंगा जिसमें से अपवाद वाले प्रश्न भी आपके क्या गलत नहीं होंगे। आप क्या करते हो, जैसे कि संधि में पढ़ लेते हो, नियम पढ़ लेते हो, लेकिन अपवादों की तरफ ध्यान नहीं देते हो। आपको वो शब्द भी ध्यान में रखना है क्योंकि एक या दो शब्द आपके अपवाद की परीक्षाओं में जरूर आते हैं। ठीक है, तो जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण शब्द होंगे जो अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं वो अगली कक्षाओं में आपको पूरे बोर्ड पे यहाँ पे हल करवाऊंगा। आज का वीडियो कैसा लगा, ठीक है, अपने कमेंट्स में ज़रूर बताएं तथा वीडियो को लाइक शेयर करें। धन्यवाद।